हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? होप कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं अपने cost accounting के थर्ड चैप्टर को पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है मटेरियल cost accounting. ठीक है, अब दोस्तों मटेरियल का पता ही आपको क्या होता है कि जिस सामान से क्या बोलते हैं सामान बनता है, यानी कि जिस रॉ मटेरियल सामान बनता है उसको मटेरियल बोलते हैं। अब दोस्तों मटेरियल का जो cost होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी सामान के लिए। अगर मटेरियल का cost बढ़ जाएगा, घट जाएगा तो भैया सामान का दाम घटेगा बढ़ेगा और बिजनेस का प्रॉफिट कम हो सकता है। तो इसके ऊपर पूरा एक चैप्टर आपको दे दिया गया है कि मटेरियल कॉस्टिंग, कि किसी भी सामान को बनाने के लिए जो मटेरियल इस्तेमाल किया जाता है उसका जो cost होता है वो कैसे कैलकुलेट किया जाए, कैसे मटेरियल परचेज किया जाए, कैसे उसको इशू किया जाए, कैसे उसको कंट्रोल किया जाए। तो ये चैप्टर आपको बहुत चीज़ समझाने वाला है कि जब भी आप फ्यूचर में कभी कोई बिजनेस में जाओगे तो आपको ये चैप्टर बहुत काम करेगा। ठीक है जी, ओके। अब दोस्तों एक बात का ध्यान रखो कि मटेरियल जो cost होती है, समझो सपोज हम बिस्कुट बनाए, क्या बनाए, बिस्कुट बनाए हैं, बिस्कुट बनाए, पार्ले जी बिस्कुट बनाए हैं, तो बिस्कुट बनाने के हमको मटेरियल चाहिए। अब मटेरियल की जो cost है, ये cost अगर घटेगी, बढ़ेगी या फिर घटेगी तो इसका सीधा असर इसके तो क्या बोलते हैं सेलिंग प्राइस के ऊपर पड़ेगा। यानी कि अगर सेलिंग प्राइस बढ़ेगा तो प्रॉफिट क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो भैया cost को बहुत ज़्यादा मेंटेन करना पड़ता है कि मैदा कितने का खरीदा, चीनी कितने का खरीदा, ठीक है जी, तो सब बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। तो एडिक्वेट यानी कि भरपूर and proper control of material and supply work in progress and finish goods and inventory from time production is plan, यानी कि हम लोग को बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, मटेरियल को कंट्रोल करना पड़ेगा, जो सप्लाईज आती हैं, जो वर्क इन जो काम हो रहा है, मानो बिस्कुट बन रहा है, बनते बनते ना खराब हो जाए, जो बन के रेडी है, जो भी एकदम एकदम एग्जैक्ट रेडी है, ठीक है जी, फिर उसको बेचना, शिप करना, important features of cost accounting system, ये हमारे अकाउंटिंग सिस्टम का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कि भैया सामान को बनाने से लेकर सामान को बेचने तक का। More than fifty percent of the total cost of the product are the job is generally the cost of material, यानी कि किसी भी सामान का जो मैक्सिमम cost होता है, यानी कि पचास परसेंट से ज़्यादा खर्चा वो उसके मटेरियल पे होता है, ठीक है जी, हर बिजनेस के अंदर। Therefore a control of cost of material is quite essential, इसीलिए उसको कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। यानी कि अब भैया सामान का cost है, अब सामान के cost को कंट्रोल नहीं करेंगे तो क्या होगा, हमारा प्रॉफिट कम हो सकता है ना। यही ऑब्जेक्टिव होता है cost accounting का कि cost को कंट्रोल किया जाए। तो मटेरियल कंट्रोल हमको करने के क्या क्या करना होगा, ठीक है जी। तो मटेरियल कंट्रोल करने के हमको जो भी हम लोग मटेरियल को परचेज करते हैं, क्या करते हैं, जो परचेज करते हैं वो कैसे परचेज करें, कैसे उसको स्टोर करें, ऐसा ना हो कि परचेज करने के बाद जहाँ पे रखे वहाँ पे ख़राब हो जाए, पुराना हो जाए, सड़ जाए, ठीक है जी। तो मटेरियल कैसे परचेज किया जाए, कैसे उसको स्टोर किया जाए, कैसे उसको कंट्रोल किया जाए एंड कैसे उसका प्राइसिंग, कैसे उसका cost निकाला जाए, ठीक है जी। तो ये सब चीज़ें हैं। तो हमको इस चैप्टर के अंदर बेसिकली पढ़ना है कि मटेरियल को कैसे परचेज किया जाए, ठीक है जी, फिर उसको कैसे स्टोर किया जाए, फिर उसको कंट्रोल। अब देखो मटेरियल कोई इन्वेंटरी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इन्वेंटरी, ठीक है जी, कैसे उसको कंट्रोल किया जाए एंड प्राइसिंग ऑफ मटेरियल, यानी कि उसकी cost कैसे निकाली जाए, ठीक है। अब जो मैदा खरीदे होगे, हो सकता है कि सौ के जी मैदा खरीदे, ये पचास रुपये के जी के हिसाब से हो, जो दूसरा सौ के जी मैदा था वो पचपन रुपये के जी के हिसाब से हो। तो पहला वाला तो भैया पचास रुपये के हिसाब से, दूसरा वाला पचपन के हिसाब से है, लेकिन बिस्कुट का दाम तो आज भी पाँच रुपये है।
तो भैया कैसे हम लोग बिस्कुट बनाने के लिए मैदा को इशू करेंगे उसको भी हम लोग समझेंगे, ठीक है। तो देखो जी, purchase of material, the quality of finish goods depend upon the quality of raw material, यानी कि जो सामान की क्वालिटी होती है वो डिपेंड करता है उसके रॉ मटेरियल की जो उसमें यूज किया गया है। And improved craftsman can of course help in improving the quality of product, यानी कि सामान बनाने वाला सिंपल सी बात है उसकी क्वालिटी को इंप्रूव कर सकता है, but it can not change the basic character of the raw material. यानी कि एक कारपेंटर है, बहुत अच्छा कारपेंटर है, उसको फर्नीचर बनाने को दो, लेकिन उसको जो सामान दो वो सामान खराब दो, सामान की क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो फर्नीचर तो वो बना देगा बट वो क्वालिटी कैसे ठीक करेगा, वो क्वालिटी तो आपने खुद ही उसको खराब दी है। यानी कि अच्छा रॉ मटेरियल दोगे तभी वो अच्छा बना पाएगा furniture. Therefore it is essential that purchase department, यानी कि बिजनेस का जो परचेज डिपार्टमेंट होता है वो जो भी सामान को परचेज करे राइट क्वालिटी का होना चाहिए, राइट प्राइस का होना चाहिए, जिससे कि हम लोग को ज़्यादा इफेक्ट ना पड़े प्रोडक्शन के ऊपर। यानी कि अगर हम बिजनेस में कोई सामान बना रहे हैं तो सामान अच्छे से बने, इसके लिए राइट क्वालिटी का परचेज होना चाहिए और राइट दाम का परचेज होना चाहिए, ठीक है जी। तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि अगर ऐसा नहीं करोगे, अगर हमने सब स्टैंडर्ड यानी कि कम क्वालिटी वाला सामान खरीदा तो इसका नतीजा क्या होगा कि वेस्टेज ऑफ मटेरियल, सामान खराब हो जाएगा, क्वालिटी प्रोडक्ट की कम हो जाएगी और मशीन भी खराब हो सकती है। तो भैया परचेज यानी कि सामान को परचेज करना कितना इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है आप ये समझ चुके होगे। अब देखो जी, एक होता है सेंट्रलाइज्ड परचेजिंग, एक होता है डिसेंट्रलाइज्ड परचेजिंग। अब ये क्या होता है, देखो कॉमन सी चीज़ है, मैं आपको समझाता हूँ। ये सेंट्रलाइजेशन और डिसेंट्रलाइजेशन की तरह थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है। अब देखो जी, एक बिजनेस है, एक बिजनेस के अंदर मान लो कि हम लोग बनाते हैं बिस्कुट, बनाते हैं बिस्कुट और बनाते हैं पांच टाइप का बिस्कुट, एक दो तीन चार और पांच टाइप का बिस्कुट। अब पांचों टाइप के बिस्कुट के लिए हमको चाहिए मैदा, हमको क्या चाहिए, मैदा चाहिए, ठीक है। अब मान लो ये, अब देखो बिस्कुट है तो डिपार्टमेंट्स भी अलग होंगे, ये भैया चॉकलेट बिस्कुट है, ये ऑरेंज बिस्कुट है, ये पाइनएप्पल बिस्कुट है, ये एक्स ये वाई कोई बिस्कुट है, ठीक है जी। तो भैया हर बिस्कुट के लिए हमको मैदा चाहिए। तो अब देखो जी, हर बिस्कुट का डिपार्टमेंट अलग होगा, तो हर डिपार्टमेंट अलग अलग सामान को परचेज करता है अभी, ठीक है। अब मान लो इन सब का परचेजिंग मैदे का अगर एक लोग करेगा, यानी कि एक डिपार्टमेंट करेगा, उसको बोलेंगे सेंट्रलाइज्ड परचेजिंग। यानी कि जब बिजनेस के अंदर एक डिपार्टमेंट बनाया जाए जो हर डिपार्टमेंट के लिए सामान को परचेज करे तो उसको बोलते हैं सेंट्रलाइज्ड परचेजिंग। यानी कि जो भी सामान चाहिए यही डिपार्टमेंट परचेज करके देगा। कितना मैदा चाहिए ये हर डिपार्टमेंट भैया इसको बता देंगे, तो इसको बोलते हैं सेंट्रलाइज्ड परचेजिंग। जब सब लोग अपना अपना खुद परचेज करेंगे तो उसको बोलेंगे डिसेंट्रलाइज्ड परचेजिंग। यानी कि जब सारे डिपार्टमेंट अपने अपने सामान बनाने के लिए जो भी उनको सामान चाहिए खुद परचेज करते हैं तो उसको डिसेंट्रलाइज बोलते हैं। और जब सबके ये एक कॉमन डिपार्टमेंट जो मेन डिपार्टमेंट होता है वो सामान परचेज करके उनको देता है उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से, तो उसको सेंट्रलाइज्ड परचेजिंग बोलते हैं। तो परचेजिंग सेंट्रलाइज भी हो सकती है और डिसेंट्रलाइज भी हो सकती है। सेंट्रलाइज परचेज, अब देखो तुम कहोगे सर किसमें फायदा है, तो भैया सेंट कुछ बच्चे कहेंगे कि सर डिसेंट्रलाइज में फायदा है, कुछ बच्चे कहेंगे सेंट्रलाइज में फायदा है, दोनों में ही फायदा है, डिपेंड करता है कि आपका बिजनेस का साइज क्या है, ठीक है।
सेंट्रलाइज परचेजिंग का मतलब होता है that all the purchase function are sorted to one centralise department, यानी कि सारा परचेज एक ही डिपार्टमेंट का आया है। In such a system all the department, जिसको जो भी सामान चाहिए, मशीन, सप्लाई, सर्विस, टूल, जो भी चाहिए, वो अपना इंटेंट यानी कि पूरा बना के भेज देगा, रिक्वेस्ट करेगा सेंट्रलाइज परचेजिंग डिपार्टमेंट के पास में, एंड ये जो क्या करेंगे उसके हिसाब से परचेज करके उसको टाइम ही परचेज करके उसको दे देंगे, ठीक है जी। On the other hand decentralise purchasing का मतलब होता है कि वेरियस डिपार्टमेंट खुद ही ऑथराइज, उनके पास खुद ही पावर है कि वो डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं, इंडिपेंडेंट है, वो मार्केट से कुछ भी परचेज करके आराम से अपने आप सामान बना के बेच सकते हैं, ठीक है जी। तो भैया बिजनेस है तो भैया कुछ भी कर सकते हो। अब इसके फायदे क्या क्या हैं? अगर बिजनेस के अंदर सेंट्रलाइज परचेजिंग होगी, यानी कि सारे डिपार्टमेंट्स का सामान एक ही डिपार्टमेंट परचेज करेगा, तो उसके फायदे क्या क्या होंगे। हेडिंग पढ़ो, इकोनॉमी ऑफ बल्क परचेज, यानी कि जब बल्क में परचेज करोगे तो सामान का दाम क्या हो जाएगा, इकोनॉमी मतलब सस्ता हो जाएगा। Expert and talented purchasing staff, भैया जब एक इंसान बड़ा सामान खरीदेगा तो वो खरीदने में क्या हो जाएगा, एक्सपर्ट हो जाएगा। अब आप ही को बोल दें कि आलू खरीद के आना है 500 किलो, तो आप ज़िंदगी में नहीं खरीद पाओगे, क्योंकि हो सकता है कि 500 किलो में 10-15 किलो क्या हो जाए, खराब हो जाए, ठीक है जी। तो अब जब एक्सपर्ट डिपार्टमेंट परचेज करेगा तो वो एक्सपर्ट होगा, जाके चेक करेगा, ठीक है जी। बेटर कंट्रोल, इसे चीज़ों को अच्छे से कंट्रोल कर पाएंगे। Economy in compilation of record, चीज़ों को रिकॉर्ड मेंटेन करने में आसानी होगी, हाँ भैया कितना सामान आया कितना सामान गया, ठीक है। Adoption of uniform policy, business में जो पॉलिसी है वो एक तरीके की होगी, अलग अलग नहीं होगी। Proper liaison with the various department, भैया बिजनेस का एक डिपार्टमेंट सारे डिपार्टमेंट से क्या कर पाएगा, कॉन्टैक्ट कर पाएगा, सबको पता होगा, मेन डिपार्टमेंट को पता होगा कि किस डिपार्टमेंट में कितना सामान चाहिए, क्या क्या रिक्वायरमेंट है, ठीक है। एंड बहुत सारे अदर एडवांटेज भी हैं, जैसे कि cost को कंट्रोल कर पाएंगे, स्टोर्स को कंट्रोल कर पाएंगे, ठीक है जी, ये भी फायदा होगा, ओके। अब डिसएडवांटेज क्या है, डीए इन परचेजिंग, भैया जो सेंट्रलाइज डिपार्टमेंट है जब तक कि सारे डिपार्टमेंट से उनका ऑर्डर नहीं आ जाएगा तब तक वो परचेज नहीं कर पाएगा, यानी कि परचेज करने में डीए होगा। मान लियो किसी बिस्कुट की डिमांड बहुत ज़्यादा है और उसका प्रोडक्शन नहीं हो पाया, इसने अपना ऑर्डर भेजा, भैया सेंट्रलाइज डिपार्टमेंट हमको सामान खरीद के दो, लेकिन ये क्या है, रुक जाओ भैया बाकी लोगों को भेजने दो, जब तक बाकी अपना भेजेंगे नहीं तब सामान कैसे परचेज करेगा, तो डीए होगा। इनिशियल cost, स्टार्टिंग में इसका खर्चा बहुत ज़्यादा होगा, मतलब यानी कि अगर आपने अपने बिजनेस में सेंट्रलाइज परचेजिंग की तो हो सकता है स्टार्टिंग में खर्चा आपका ज़्यादा हो जाए, ठीक है जी। इंक्रीज इन ट्रांसपोर्टेशन cost, भैया सामान ज़्यादा खरीदोगे तो जाने में ट्रांसपोर्ट लगेगा ना जी, तो ट्रांसपोर्ट का खर्चा भी तो ऐड हो गया, ठीक है। हो सकता है कि मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाए, किसी को कुछ चाहिए आपने कुछ मंगा दिया, हो सकता है। नो लोकलाइज परचेजिंग, अब देखो जब हम लोग छोटा छोटा सामान खरीदते हैं तो अपने अगल बगल लोकल जगह से खरीदते हैं, लेकिन जब ज़्यादा सामान खरीदते हैं तो हम उस जगह जाते हैं जहाँ पे भैया वो सामान सस्ता मिलता है। तो जब लोकल परचेजिंग नहीं करोगे, कभी इमरजेंसी आ गई तो इमरजेंसी में सामान कहाँ से परचेज करोगे, तब तो आपको तो भैया वहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि आप तो सामान बल्क में खरीदते हो, मेन मार्केट से खरीदते हो, और लोग इमरजेंसी कंडीशन में लोकल मार्केट तो आप जाते ही नहीं हो, तो क्या करोगे जी, तो ये भी दिक्कत है। और लोकल सामान जब खरीदते हैं तो हमको आसानी से उसके बेनिफिट्स मिलते हैं, कोई दिक्कत समस्या आई तो तुरंत चेंज हो जाता है। बट अगर ज़्यादा सामान के लिए हमको हैवी मार्केट में जाना होता है, होलसेल मार्केट में, और वहाँ पर भैया आपको टाइम लगेगा चीज़ें, क्योंकि वहाँ पर थोक में कोई काम होता नहीं है, सब कुछ क्या बोलते हैं, फुटकर में कोई काम नहीं होता है, वहाँ पे सब कुछ होलसेल में होता है, तो वहाँ पे आपको दिक्कत भी आएगी, ठीक है जी।
तो ये आपका दोस्तों हो गया। तो ये आपको समझ में आ गया। एग्जाम में अगर पूछेगा कि सेंट्रलाइज परचेजिंग क्या होती है तो आप आराम से बता दोगे, एंड दोस्तों डिसेंट्रलाइज भी बता दोगे, ठीक है जी। डिसेंट्रलाइज का एडवांटेज डिसएडवांटेज नहीं दिया है। अब दोस्तों परचेज साइकिल, यानी कि जब भी एक इंसान परचेज करता है, आप कहोगे सर ये मेरे सिलेबस में नहीं है, बेटा ये आपके सिलेबस के अंदर ही है, ठीक है जी, ये आपके सिलेबस का ही पार्ट है, क्योंकि सिलेबस के अंदर साफ साफ लिखा हुआ है। मैं आपको सिलेबस भी एक बार दिखा देता हूँ, ये आपका सिलेबस है, ठीक है। ये आप यहाँ पे अपना सिलेबस देखो, यहाँ क्या गया है, यहाँ पे क्या आया है कि मटेरियल परचेज बोल दिया ना। अब जब परचेज बोल दिया तो कैसे परचेज करते हैं पूरा इसका स्टेप्स पूछेगा ही पूछेगा, ठीक है। तो हमको ये पढ़ना पड़ेगा। अब ये मत कहना कि सर नहीं पढ़ना है, ये पढ़ना आपके सिलेबस का पार्ट है। तो परचेज साइकिल क्या होता है, ठीक है जी, परचेज साइकिल का दोस्तों मतलब क्या होता है, परचेज साइकिल का मतलब होता है कि कैसे हम लोग परचेज करते हैं। तो हेडिंग आप केवल देख लो, आपका काम आसान हो जाएगा। सबसे पहले क्या करना होता है कि इनिशिएटिंग द परचेज, परचेज को स्टार्ट करते हैं, यानी कि मान लो कोई डिपार्टमेंट है उसको सामान परचेज करना है। The following person initiate the purchase, तो कौन सामान को परचेज करने के प्रोसेस को स्टार्ट करेगा। The store keeper to make up his stock. अब देखो जी, आपका बिजनेस में देखो एक तो बिजनेस है, ये बिजनेस है, इस बिजनेस की भैया फैक्ट्री है, क्या है जी, फैक्ट्री है, ठीक है जी, फैक्ट्री है, इसमें सामान बन रहा है, ठीक है जी। अब सामान इसमें एक तो स्टोर है, क्या है जी, स्टोर, स्टोर के अंदर बैठा होगा स्टोर कीपर, जिसको पता है कि कितना सामान है कितना सामान नहीं है। तो स्टोर कीपर प्रॉपर लिस्ट बनाएगा कि कितना स्टॉक है कितना स्टॉक नहीं है। एंड जो प्रोडक्शन प्लानर होगा, जो सामान बनाने वाला होगा, वो acquire material for research and development और टू मैन्युफैक्चर न्यू प्रोडक्ट। ये चाहे तो सामान को बनाने के लिए जो प्रोडक्शन की प्लानिंग करता है, सामान को बनाने के लिए स्टोर सामान ये, या फिर कुछ रिसर्च करने के लिए। The department had to acquire such material which do not form part of store list, that is such material are not usually kept in a store room. यानी कि इसमें होता क्या है कि आपको लिस्ट बनानी होती है कि कितना सामान स्टोर के अंदर रखा हुआ है, कितना सामान प्रोडक्शन प्लानर यानी कि जो सामान बनाने वाला है वो मांग के लेके गया है, और कितना सामान है जो कि हमारे काम का नहीं है या फिर जो कि बेफालतू का पड़ा हुआ है स्टोर रूम के अंदर। ये सब भी हमको पता होना चाहिए, हर एक चीज़ का लिस्ट हमारे पास में होना चाहिए, ठीक है जी। ये आपका हो गया। तो यानी कि सबसे पहले जो भी सामान को परचेज करना है उसको इनिशिएट करना होता है। तो कौन करता है इनिशिएट? स्टोर कीपर। वो पूरा स्टॉक का लिस्ट बनाता है कि हाँ भैया इतना सामान है। फिर प्रोडक्शन प्लानर है वो क्या करता है, प्लानिंग करता है। अब देखो अगर आपको यही याद है, बस ये पॉइंट भी याद है तो भी आपका काम हो जाएगा कि सबसे पहले स्टोर कीपर लिस्ट बनाता है कितना स्टॉक है और कितना स्टॉक नहीं है हमारे स्टोर के अंदर, ठीक है जी। अब उसके बाद जब उसको पता चला कि भैया हाँ अच्छा सामान कम हो गया है, तो वो क्या करेगा, परचेज का रिक्वेस्ट डालेगा। अब क्या कौन डालेगा request? Store keeper. The purchase requisition is a request made to purchase department, यानी कि स्टोर कीपर बोलेगा परचेज डिपार्टमेंट को कि भैया सामान को परचेज करना है, ये ये सामान को परचेज करना है। It is prepared by the officer who initiate the purchase. अब देखो जो भी वो ऑफिसर के पास में अथॉरिटी होगा वो क्या बोलते हैं, कहेगा कि ये सामान को परचेस करना है। And this the store keeper is the main function. अब स्टोर कीपर ही तो बताएगा ना कि कितना सामान है कितना सामान नहीं है। स्टोर कीपर ने बताया परचेज डिपार्टमेंट को भैया सामान कम हो गया है, अब सामान खरीदो। परचेज डिपार्टमेंट का जो ऑफिसर होगा वो सामान को खरीदने का प्रोसेस को स्टार्ट कर देगा। He enlist all such article in form of whose stock balance have come down in ordering point. अब देखो जी, स्टॉक का बैलेंस होता है, यानी कि स्टॉक देखो एक होता है मैक्सिमम, मिनिमम एंड लो, यानी कि मैक्सिमम में कि ये स्टॉक बहुत मैक्सिमम है वहीं पे अपने कि बहुत स्टॉक है हमारे पास, मिनिमम यानी कि ये कम हो गया है, और लो यानी कि ऑर्डर, अब इसको ऑर्डर करने का समय आ गया है। तो अब आप अपने बिजनेस में सामान को ऑर्डर कब करते हो, जब वो मैक्सिमम पे हो तो तब तो नहीं करोगे, मिनिमम पे हो या फिर एकदम लो पे, जब ऑर्डर करने का समय आ गया, यानी कि ये समय ऐसा आ गया कि अब हमको भैया ऑर्डर करना पड़ेगा। एग्जाम्पल, स्कूलों की छुट्टी ठंडी में कब होती है, जब लगता है कि अब बच्चे सह नहीं पाएंगे, ठंडी बहुत ज़्यादा है, तभी छुट्टी के आदेश आते हैं। तो बिजनेस में किसी सामान को ऑर्डर कब करना है, खरीदना कब है, तो ऑर्डर पॉइंट होता है जब सामान खत्म होने लगता है तो वो हम लोग बना के रखते हैं बिजनेस के अंदर। वो हर बिजनेस अपने हिसाब से बनाता है कि कितना उसको सामान की नीड है, ठीक है जी। तो एंड कौन सा डिपार्टमेंट किस सामान की डिमांड ज़्यादा करेगा, article which would be demanded by production department authority, यानी कि जो सामान की नीड बहुत ज़्यादा होगी उसको हम लोग लिस्ट बना के रखेंगे, उसके हिसाब से परचेस करेंगे। Where there is a different store for different department, भैया हर डिपार्टमेंट के अलग अलग स्टोर होंगे, बहुत सारे स्टोर कीपर होंगे, यानी कि ऐसा नहीं है कि एक ठो स्टोर कीपर होगा, बहुत सारे स्टोर कीपर होंगे, बहुत सारा स्टोर होगा। सोचो कितना फैक्ट्री में कितना से सारे सामान होते हैं, ठीक है जी। तो सारे सामानों के लिए स्टोर कीपर बैठाए जाते हैं, जिससे वो बताएं कि जब भी कोई सामान आता होगा स्टोर में तो उसका लिस्ट बना के रखना, रखवाना, निकालवाना, ये सब कुछ स्टोर कीपर का काम होता है, ठीक है जी। तो store keeper prepare this form for respective department and submit the same to purchase department. यानी कि अब इसको कहानी की तरह याद करो, देखो ऐसा नहीं है, सबसे पहले प्रोसेस को स्टार्ट करना, यानी कि परचेज करने को स्टार्ट करना, फिर परचेज करने का रिक्वेस्ट डालना, कौन डालता है, स्टोर कीपर डालता है परचेज डिपार्टमेंट को कि हाँ भैया सामान खत्म होने वाला है, ऑर्डर करने का समय आ गया, आप लोग परचेज कर लीजिए, ठीक है। तो वो करेगा ऐसा, एंड ये फॉर्म बना के देगा। देखो ये, ये क्या था, फॉर्म होता है, यानी कि इसी फॉर्म में बना के देगा, ये आइटम नंबर है, ये आइटम का कोड है, ये डिस्क्रिप्शन है, इतनी क्वांटिटी ऑर्डर करनी है और ये चीज़ है, जो भी होगा लिख देगा और बना के परचेज डिपार्टमेंट को थमा देगा, कहेगा भैया आप परचेज कर मारो, ठीक है जी। ये आपका हो गया। अगर आपके पास बहुत ज्ञान है, भंडार है, तो इसको बना दोगे एग्जाम में, अगर आ गया तो आपको बहुत ज़्यादा नंबर मिल जाएगा, बट कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है जी। तो ये हो गया। अब दोस्तों इसके बाद आपको आता है bill of material. Whenever a job or work order is taken in hand, जब भी कोई काम हाथ में आता है, a complete schedule of such material parts along with their specification is prepared by the planning department. यानी कि अब देखो सबसे पहले ये क्या हुआ, स्टोर कीपर ने स्टोर में लिस्ट बनाया कि क्या सामान है क्या नहीं है, फिर सामान को खरीदने का रिक्वेस्ट कर दिया, फिर बिल ऑफ मटेरियल। अब जब भी कोई काम आएगा तो काम को करने के लिए वो सामान उस क्वालिटी का सामान है कि नहीं उसका लिस्ट बनाया जाएगा planning department and the drawing office, ठीक है जी, as would be required in completing that work. This schedule is the bill of material, इसको बोलते हैं बिल ऑफ Material. A copy of this bill sent to store keeper. अब देखो जी, बिजनेस के अंदर जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट होगा वो क्या करेगा, सामान को बनाने के जो भी सामान चाहिए होगा उसका लिस्ट बना के जिसको बोलेगा बिल ऑफ मटेरियल वो भेज देगा स्टोर कीपर के पास में। स्टोर कीपर अपने सामान को रेडी रखेगा, अच्छा हाँ भैया ये सामान चाहिए, इसको खटाक से निकलवा के वो भिजवाने के एकदम रेडी रहेगा। The store keeper submit the purchase requisition on the basis of bill of material, यानी कि जो डिपार्टमेंट्स हैं, जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट्स हैं, उनको कितना सामान चाहिए उन्हीं के हिसाब से स्टोर कीपर परचेज करने का रिक्वेस्ट डालेगा परचेज डिपार्टमेंट के पास में। ठीक है जी, सिंपल सी बात है। अब दोस्तों ये तो हो चुका। अब deciding in important factor regarding to purchase, यानी कि परचेज करते कुछ बातों का ध्यान रखेंगे कि क्या परचेज करना है, कब परचेज करना है, कितना परचेज करना है, बस हेडिंग याद करो। ठीक है जी, ओके। अब भैया सामान को बेचने वाले सप्लायर बहुत सारे होते हैं कि हमको ए से खरीदना है कि बी से खरीदना है कि सी से खरीदना है कि डी से खरीदना है, ये डिपेंड करता है और ये हमको डिसाइड करना पड़ता है। तो after receiving the purchase requisition the next step is to select the supplier, कि हमको किससे सामान मंगाना है। ठीक है जी, हो सकता है कि हम टेंडर इनवाइट कर दें, ठीक है जी, टेंडर कर दें और टेंडर जिसका पास हो जाए, जिसका cost कम हो, क्वालिटी बताते हैं अपनी, उसको हम लोग टेंडर दे दें, ये भी हो सकता है। ठीक है जी, जैसा आप चाहो वैसा कर सकते हो। फिर आपको जो पसंद है उसको चूज कर लो, फिर उसको ऑर्डर दे दो परचेज का कि भैया सामान हमको दो, उसको आपने ऑर्डर दिया एंड फॉलो अप करो। फॉलो अप का मतलब होता है कि कब तक वो सामान देगा, उसके पीछे लगे रहो कि भैया हाँ सामान जल्दी पहुंचवाओ। तो वो क्या करेगा, टेंडर जिसका भी एक्सेप्ट होगा उसको आप ऑर्डर दे दो, ठीक है जी, वो डिपार्टमेंट उसको ऑर्डर दे देगा, फिर सामान आपका आ जाएगा। फॉलोअप का मतलब होता है कि ध्यान रखो कि टाइम से आया है कि नहीं सामान, टाइम से पहुंचा कि नहीं पहुंचा, उसी क्वालिटी का तो है कि नहीं है। अगर कुछ भी नहीं होगा उस क्वालिटी का तो उसको आप कैंसिल भी कर सकते हो किसी भी कारण से। टेंडर को कैंसिल किया जा सकता है कि भैया आपने इस क्वालिटी का सामान नहीं दिया, टाइम पे नहीं दिया, कंडीशन पूरी नहीं की, ऐसे पैकेज नहीं किया। ठीक है जी, अब आपका सामान आएगा आपके पास में, ये सिर्फ आप गुड्स को क्या करोगे, रिसीव करोगे। इन बिग, बहुत जो बड़े बिजनेस होते हैं उनके पास में अलग से डिपार्टमेंट होता है जिसको बोलते हैं रिसीविंग डिपार्टमेंट। वो सामान को रिसीव करते हैं, ठीक है ना जी, जो कि काम स्टोर कीपर ही करता है। ठीक है जी, अब आपको कहोगे सर इतना याद कैसे करें, बेटा हेडिंग याद करो, हेडिंग अंदर की कहानी तो खुद ही बना के लिखनी है ना जी। ठीक है, तो स्टोर कीपर सामान को रिसीव करता है, रिसीविंग डिपार्टमेंट चेक्स करता है supply from the copy of purchase कि हाँ इतना सामान आया है, इतना चीजें हैं, अपनी रिपोर्ट बनाता है और रिपोर्ट बना के रख लेता है। Sometime the copy of purchase order is given to department without staining there the quantity ordered and the quantity received are left to be filled by this department. यानी कि कभी-कभी क्वांटिटी नहीं बताई जाती है और वहाँ पे क्वांटिटी वो खुद ही रिकॉर्ड कर देता है कि हाँ इतना आया इतना रख लो। ठीक है जी, ये भी होता है कभी-कभी। चलो सामान आ गया, अब सामान का इंस्पेक्शन होता है। ठीक है जी, the inspection department makes a inspection of the goods, check करता है कि क्वालिटी का है कि नहीं भैया, उस स्पेसिफिकेशन का है कि नहीं, सब कुछ चेक करता है। ठीक है ना जी, उसके एकदम कठोर एकदम अच्छे से चेक करता है दोस्तों। ठीक है, जो स्टोर की, जो स्टोर होता है, स्टोर के अंदर अलमारी बनी होती है, अलमारी के अंदर सामान रखा होता है, ठीक है जी, सामान रखा हुआ है। तो ये सामान के पास में एक तो स्टोर, एक तो बिन कार्ड लटका होता है। बिन कार्ड का मतलब होता है कि इस अलमारी में कितना सामान है, ठीक है जी, वो इसके ऊपर लिखा होता है और किस नाम का सामान है वो इसमें लिखा होता है। अभी हम डिटेल में आपको बिन कार्ड के बारे में बताते हैं, ठीक है जी, ओके। फिर ऑर्डरिंग पॉइंट्स चेक करना कि कौन सा सामान कम हो गया, कौन सा सामान ज़्यादा हो गया है। फिर परचेज करने का रिक्वेस्ट डालना परचेज डिपार्टमेंट के पास में। फिर सामान को प्रिवेंट करना कि सामान डिटोराइट खराब ना हो जाए, इवापोरेट कोई केमिकल वेमिकल कहीं इवापोरेट ना हो जाए, एब्जॉर्ब ना हो जाए, मॉइस्चर ना लग जाए, आग ना लग जाए, चोरी ना हो जाए, ठीक है जी। एंड हर तरीके से मानो कभी कोई चेकिंग के आए कि सामान है कि नहीं है तो उसकी मदद करना कि हाँ चेक करना। जो सामान स्लो मूविंग है या फिर नॉन मूव, कुछ सामान बहुत धीमे धीमे मूव करते हैं, हैवी सामान होते हैं, तो उनको ध्यान से रखना, ठीक है जी। रिसीव बैक द, अब मान लो मैदा पचास के जी किसी ने मंगाया था, वो दस के जी यूज़ हुआ और चालीस के जी बच गया, तो वो वापस भेज देगा स्टोर डिपार्टमेंट में, तो वापस उसको रखना, ठीक है जी। फिर पुराना सामान जो पुराना हो जाए, जो वेस्ट हो जाए, जो एकदम कबाड़ हो जाए, उसको रिपोर्ट करना कि ये सामान ख़राब हो गया है। तो भैया ये आपको बताने की जरूरत नहीं है, ये पढ़ ना स्टोर कीपर उसके फंक्शन एग्जाम में पूछ सकता है आपसे, ठीक है जी। अब दोस्तों location and organisation of store department, ये क्या है, ठीक है जी। दोस्तों लोकेशन और ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है स्टोर, ये दोस्तों पूछेगा नहीं आपसे एग्जाम में, ठीक है जी। इसका बस मतलब समझियो कि जो भी स्टोर डिपार्टमेंट होता है वो कहाँ पे होना चाहिए, यानी कि प्रोडक्शन सेंटर जहाँ पे सामान बन रहा है, ठीक है जी, उससे ज़्यादा दूर नहीं होना चाहिए, उसके आसपास में ही होना चाहिए, जिससे कि जब भी सामान की ज़रूरत पड़े तो तुरंत स्टोर से सामान यहाँ तक पहुँच जाए, ठीक है जी। तो उसका लोकेशन बहुत ज़्यादा दूर, बहुत ज़्यादा दूर नहीं होना चाहिए, आसपास में ही होना चाहिए, जिससे कि सामान आसानी से आ जाए, ठीक है जी, ओके। ये आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है जी। अब दोस्तों आता है अपना छोटा सा बिन कार्ड, एग्जाम में पूछ देगा कि बिन कार्ड क्या होता है, ठीक है जी। तो दिखाते हैं बिन कार्ड क्या होता है। ये देखो बिन कार्ड का डायग्राम है, इसको देख लो, कुछ भी नहीं है ये। बिन कार्ड क्या होता है, बिन कार्ड को हम लोग बिन टैग बोलते हैं और स्टॉक कार्ड बोलते हैं, ठीक है जी। ये एक कार्ड होता है जो कि हमको दिखाता है quantitative record of the receipt issue and closing balance. अब समझो बात को, मानो एक तो अलमारी है, ठीक है जी, अलमारी के अंदर सामान रखा हुआ है, ठीक है जी। इस अलमारी के बाहर में एक तो कार्ड टंगा होगा जिसको हम लोग बोलते हैं बिन कार्ड, ये लटका हुआ है। इस बिन कार्ड के ऊपर लिखा होगा कि इस अलमारी में क्या बोलते हैं कितना सामान है, कितनी क्वांटिटी है, ये हमको बताएगा इस सामान के अंदर, ठीक है जी। उसके बाद में इस सामान में कितना हमको सामान रिसीव हुआ था, कितना सामान अभी बचा हुआ है, यानी कि इस अलमारी में टोटल कितना सामान है, ये बिन कार्ड देख के ही हमको समझ में आ जाएगा। या तो ये लटका हुआ होगा या तो कहीं पर रखा हुआ होगा कोने में अलमारी में, ठीक है जी, ओके, अलमीरा के पास में। बात समझ आ गया। तो मटेरियल इससे क्या होता है कि हमको एक एक तो चेक नहीं करना पड़ेगा, हमने बस ये कार्ड देखा, बिन कार्ड यहाँ पर या तो लटका होगा या तो रखा होगा, इसको देखा और हमने चेक किया कि अच्छा हाँ इस सामान में इतना सामान, इस अलमारी में इतना सामान रखा हुआ है, ठीक है जी। तो बिन कार्ड एक पेज होता है बिन पे या फिर सेल्फ पे कहीं ऊपर हंग ओवर द अलमीरा, या तो लटका दो अलमीरा के ऊपर, कहीं पे भी रख दो, ठीक है जी, इसको बिन बोलते हैं। Separate bin card prepared for each, हर एक अलमारी के अलग से बिन कार्ड बनता है, ठीक है जी, जिससे कि हम लोग क्या बोलते हैं अलमारी को समझ पाएँ कि क्या बोलते हैं किस अलमारी में कौन सा सामान कितने क्वांटिटी का कितना बचा हुआ है रखा हुआ है। तो बिन कार्ड सिंपल सा एक तो कार्ड होता है। अब दोस्तों जिसमें हमको सामान की क्वांटिटी, कितना सामान इश्यू हुआ है, कितना सामान इशू किया गया, कितना सामान बचा हुआ है उस अलमारी में, वो सब पता होता है। बस क्वांटिटी, क्या चीज़, क्वांटिटी, उसका प्राइस नहीं लिखा होता है, बस क्या लिखा होता है, क्वांटिटी लिखा होता है, ठीक है जी, ओके। तो ये हो गया। अब अगर दो अलमारी है तो दो ठो बिन कार्ड होगा, पाँच है पाँच होगा, पाँच सौ है तो पाँच सौ होगा। The specimen यानी कि format of bin card would show, ये हमको दिखाता है कि कितना सामान आया। देखो जी, बे देखो ये बिन कार्ड है, बे नंबर आ गया आपका, मटेरियल का कोड क्या है, मानो कि एक्स वाई जेड कोड है, सामान का नाम क्या है, मैदा है मान लो, लोकेशन कहाँ पे आया, स्टोर एरिया फॉर you, maximum ये कितना है, दो हज़ार के जी, मिनिमम ये ऑर्डरिंग ये क्वान्टिटी, कितने क्वान्टिटी कितना सामान है, सब यहाँ पे लिखा होता है, ठीक है जी, बस सिंपल सा है, ओके। तो sometime store keeper required to keep certain stock to be reserve, ये कोई मतलब नहीं है, ठीक है जी। तो मैक्सिमम मिनिमम ऑर्डरिंग कितना क्वान्टिटी करना, सब कुछ इसमें लिखा होता है बिन कार्ड में। तो हल्का सा रीडिंग मारिए ना तो बिन कार्ड क्या होता है आपको समझ में आ जाएगा। वैसे भी ऊपर आ ही गया है कि बिन कार्ड को हम लोग बिन टैग स्टॉक कार्ड बोलते हैं, जो कि भैया अलमीरा पे रखा होता है। इसके अंदर किसी भी सामान का क्वांटिटी कितना इशू किया गया है, कितना रिसीव किया गया है, कितना क्लोजिंग बैलेंस है, उसका क्वांटिटेटिव रिकॉर्ड मेंटेन रहता है, ठीक है जी। ये अलमारी के ऊपर रखा होता है या फिर लटका होता है अलमारी के बगल में, ठीक है जी। हर अलमारी का अलग से, हर एक अलमारी अलमीरा का अलग से बिन कार्ड बनता है, जिससे कि हम आसानी से, अब देखो कोई भी स्टोर रूम में आया तो अलमारी में गिन नहीं पाएगा ना, तो वो सीधे क्या चेक करेगा, वो वहाँ पे रखा हुआ बिन कार्ड चेक करेगा, अच्छा हाँ इस अलमारी में इतना सामान रखा हुआ है, आसानी से पता चल गया, ठीक है जी, ओके। अब दोस्तों बुक्स फॉर रिकॉर्डिंग मटेरियल, यानी कि मटेरियल को रिकॉर्ड करने के कितने खाते बनते हैं, मटेरियल इनवर्ट कितना सामान आया, कितना सामान इशू किया गया, कितना सामान रिटर्न किया गया, कितना सामान ट्रांसफर किया गया, यानी कि एक डिपार्टमेंट है, बी डिपार्टमेंट है, यहाँ पे पचास के जी मैदा भेजा गया था, लेकिन हुआ क्या, दस के जी यूज हुआ, चालीस के जी इसने बी डिपार्टमेंट को भेज दिया, तो चालीस के जी क्या हो गया, ट्रांसफर हो गया, इसका भी रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है। स्टोर एजर, अब स्टोर एजर एग्जाम में पूछेगा भैया जी, स्टोर एजर पूछ सकता है आपके एग्जाम में छोटे छोटे क्वेश्चन में, तो हम बता दें ये बिन कार्ड की तरह होता है। किसकी तरह होता है, बिन कार्ड की तरह होता है, बस बिन कार्ड में बस क्वांटिटी बताई जाती है कि कितना सामान है, लेकिन स्टोर एजर में क्वांटिटी के साथ साथ उसका प्राइस भी लिखा होता है, यानी कि स्टोर एजर एक, ये भी सेम चीज़ है, सेम टू सेम चीज़ है, ठीक है। बस स्टोर एजर की खास बात क्या होती है कि ये भी एक टाइप का कॉपी होती है, किताब होती है, ठीक है जी, जो कि रखी होती है अकाउंटेंट के पास में, जिसमें होता क्या है कि सामान की क्वांटिटी तो लिखी होती है, साथ में उसका प्राइस भी लिखा होता है। Store ledger is a record of वो सामान जो कि स्टोर में रखा हुआ है, उसकी quantity, both quantity and value, यानी कि उसका प्राइस भी उसके अंदर लिखा होता है, ठीक है जी, जो स्टोर अकाउंटेंट के पास में रखा होता है। ये देखो लिखा हुआ ना, it is similar to bin card, यानी कि बिन कार्ड की तरह होता है, but with the main difference that value of material is shown in the store ledger, यानी कि इसमें वैल्यू भी उसकी लिखी होती है, यानी कि उसका प्राइस भी लिखा होता है। तो स्टोर लेजर एक इंपॉर्टेंट बुक होती है जो कि accounts of each item of store, store में जो भी सामान रखा होता है उसका ये बना होता है, ठीक है, अलग से। The ledger sheet is known as store record card बोलते हैं इसको। ये लूज ये फॉर्म बाइंडर, यानी कि किताब के फॉर्म में होता है, रजिस्टर के फॉर्म में होता है, ठीक है जी।
कागज़ के फॉर्म में होता है, किसी भी फॉर्म में हो सकता है, ठीक है जी, आसानी से, ओके। ये आपका हो गया। तो ये स्टोर एरिया से फायदा क्या होता है कि ये स्टोर डिपार्टमेंट के पास में होता है, इससे पता चलता है कि सामान की क्वांटिटी के साथ में उसकी वैल्यू कितनी है, है जी, सिंपल सी बात है। बिन कार्ड से केवल क्वांटिटी पता चलती है, स्टोर एरिया से क्वांटिटी के साथ में उसका प्राइस भी पता चल जाता है। तो स्टोर एरिया का जो स्पेसिमेन है वो देखो ऐसा होता है यहाँ पे स्टोर एरिया का। तो सर कितना फॉर्मेट बनाएंगे भैया, फॉर्मेट बनाने को हम नहीं बोल रहे, बस देख लो, ठीक है जी। इसमें क्वांटिटी के साथ में उसका क्या बोलते हैं प्राइस भी लिखा होता है, ठीक है जी, ओके, कोई दिक्कत, ये आपका हो गया, ठीक है। तो दोस्तों या मैंने आपको बताया सब किसने भेजा, कितना नाम, सब कुछ यहाँ पे लिखा होता है, इतना डिटेल में घुसने की जरूरत नहीं है, ठीक है जी, ओके। अब दोस्तों इशू ऑफ मटेरियल, जैसे कि मटेरियल को परचेज करने का तरीका होता है, वैसे मटेरियल को इशू, यानी कि कोई डिपार्टमेंट ने कहा भैया हमको मैदा चाहिए, तो वो मैदा जब मांगेगा तो जो स्टोर कीपर है वो इशू कैसे करेगा, यानी कि कैसे देगा सामान। The issue return and transfer material involve following three important notes. अब तीन कागज चाहिए होते हैं। पहला रिक्विजिशन नोट, यानी कि जो स्टोर कीपर होगा issue material from the store on the receipt of document, यानी कि स्टोर कीपर सामान तभी देगा जब उसके पास में एक तो कागज आएगा, जिस कागज को वो क्या बोलेगा, रिक्विजिशन नोट, तभी वो सामान को देगा। रिक्विजिशन नोट का मतलब होता है मटेरियल डिमांड, यानी कि मटेरियल मांगा जा रहा है, और ये इस बात का सबूत है कि मटेरियल जिसने मांगा है वो अथॉरिटी उसके पास में है सामान को मांगने की। तो स्टोर रिक्विजिशन एक डॉक्यूमेंट होता है जो कि ऑथराइज करता है स्टोर कीपर को कि हाँ भैया सामान को इशू कर दो। जैसे ही वो कागज देखेगा समझ जाएगा हाँ भैया ये डिपार्टमेंट से आया है, अब सामान को हमको इशू करना होगा। The name and signature of the person जो कि ऑथराइज होगा वो उसके ऊपर साइन करेगा and kept the record of store keeper अपने पास में रखेगा। Generally foreman of the different department are authorise to draw supply from the store, यानी कि बिजनेस के जो फोरमैन होते हैं ना वो लोग ये सामान को इशू करवाते हैं, ठीक है जी। और इसकी तीन कॉपी होती है, तीन कॉपी, वन कॉपी रखा होता है जिसने बनाया है, दो कॉपी भेजता है स्टोर कीपर के पास में, एक स्टोर कीपर अपने पास में रखता है और दूसरी कॉपी दे देता है भैया accounts डिपार्टमेंट को। समझा, तीन कॉपी बनती है, कितना आसान है जी, ये हो गया, ठीक। अब भैया मटेरियल रिटर्न नोट, ये क्या होता है, कभी कभी सामान बच जाता है तो सामान को वापस भेज दिया जाता है स्टोर के पास में, तो इसको बोलते हैं मटेरियल रिटर्न नोट। बस नाम याद कर लो, ठीक है जी, बस नाम याद करना है। मटेरियल ट्रांसफर नोट का मतलब होता है कि कभी कभी सामान भैया बच जाता है और दूसरे डिपार्टमेंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है, ठीक है जी, तो ये ट्रांसफर नोट। अब दोस्तों ये तो अपना खत्म हो गया। अब दोस्तों हम लोग का आता है कॉस्टिंग ऑफ मटेरियल, ठीक है, ये अब हम दोस्तों सेकंड पार्ट में पढ़ेंगे, यानी कि थर्ड चैप्टर बहुत बड़ा है तो इसको हम लोग दो पार्ट में पढ़ेंगे। फर्स्ट चैप्टर अपना टॉपिक हो चुका है, अब हम लोग का टॉपिक है कॉस्टिंग ऑफ मटेरियल, कि किसी भी मटेरियल का cost यानी कि जो खर्चा हुआ है उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.